और इसी बीच एक बड़ी खबर Patna से, जहां पर Tejashwi Yadav के बंगला छोड़ने पर सियासी बवाल देखने को मिल रहा है। सम्राट चौधरी के गृह प्रवेश से पहले बंगले का हुआ पोस्टमार्टम। BJP और सम्राट के निजी सहायक का गंभीर आरोप। तेजस्वी ने बंगला छोड़ा लेकिन कई सामान भी अपने साथ ले गए। कई AC समेत अन्य सामान गायब होने का आरोप है। नए सोफे की जगह कबाड़ी वाले सोफे को रखने का आरोप है। बढ़िया AC की जगह खराब AC रखकर Tejashwi Yadav पर आरोप है कि वो यहाँ से चले गए। जिम के सामान भी गायब करने का आरोप यहाँ पर लगाया गया है। तो इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको ये बताते चले कि Patna में ये जो आवास था वो Tejashwi Yadav को पहले उप मुख्यमंत्री होने के नाते अलॉट हुआ था। उसके बाद बिहार में जो परिस्थितियां बनी, अब सम्राट चौधरी क्योंकि डिप्टी सीएम है उनको यहाँ पर आना है, लेकिन उससे ठीक पहले ये बंगले पर सियासी बवाल देखने को बिहार में मिल रहा है।
Patna का पांच देश रत्न मार्ग उप मुख्यमंत्री के लिए अलॉट किया गया है। यही वो मकान है जहां पर उप मुख्यमंत्री के तौर पर Tejashwi Yadav रहते आ रहे थे। हालांकि जब सत्ता परिवर्तन हुआ तो कहा यह गया कि अब सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री हो गए हैं तो उनके लिए यह आवास उनको खाली करना पड़ेगा। Tejashwi Yadav ने यह आवास खाली कर दिया, लेकिन खाली करने के साथ साथ अपने पीछे छोड़ गए विवादों का बवंडर। आप इस कमरे को देखिए, यह कमरा आमतौर पे ड्राइंग रूम के तौर पे Tejashwi Yadav इस्तेमाल करते थे। ये AC का पैनल है जिसको खोल कर रखा गया है। आरोप है कि इसको ले जाने की तैयारी थी, जल्दीबाजी में Tejashwi Yadav इसको लेकर नहीं जा सके, इसको यहीं छोड़ना पड़ा। आप देखिए कमरे की हालत क्या है। ये जो सोफा है, सोफा कहा जा रहा है कि ये पुराना सोफा है, पहले यहाँ पर नए सोफे लगाए गए थे, लेकिन सारे नए सोफों को हटाकर यहाँ पुराना सोफा लगा दिया गया है। Tejashwi Yadav नए सोफे भी अपने साथ ले गए। तमाम जो कमरे हैं वहाँ आप देखिए कि किस तरीके से हालात है। ये देखिए, ये ये यहाँ पे ये AC का वो जो पाइप था, वो पाइप यहाँ लगा हुआ था, इसको डैमेज किया गया है। यहाँ AC निकालने के क्रम में ये डैमेज हुआ है। यहाँ भी देखिए कि जो लाइट्स की जो नंगे तार हैं वो झूलते दिखेंगे, लेकिन लाइट्स आपको कहीं नहीं दिखेगी। तो ये तस्वीरें हैं ग्राउंड फ्लोर की। ये देखिए यहाँ पे एक हाइड्रोलिक बेड पड़ा हुआ है, लेकिन बाकी कमरों से बेड गायब है, जिसको लेकर तमाम तरह के आरोप लग रहे हैं कि आखिर बेड जब यहाँ था तो बेड गया कहाँ। सवाल कई हैं, सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश लगातार लोग कर रहे हैं, लेकिन जवाब अभी तक मुकम्मल तौर पे किसी को मिला नहीं है। सभी लोग यही कह रहे हैं कि आखिर वजह क्या थी इस तरह का काम करने के पीछे। लेकिन Tejashwi Yadav क्योंकि दिल्ली में है, वो इस पर किस तरह का बयान देने के लिए फिलहाल मौजूद नहीं है। जो तस्वीरें दिख रही हैं उसे साफ ऐसा लग रहा है कि गड़बड़ी तो हुई है, बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है। देखिए यहाँ कहा जा रहा है कि एक वॉश बेसिन था, यहाँ पे नल का टोंटी लगा हुआ था और यहाँ से वो वॉश बेसिन और नल का टोंटी भी यहाँ से गायब है। तो एक तरह से कहा जाए तो पूरे मामले में कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव विवादों में घिर गए हैं, सवालों के घेरे में हैं कि आखिर वहां से वॉश बेसिन, नल की टोटी, यहाँ से बेड, नए सोफा सेट, AC खोलकर ले जाने के पीछे tejashwi yadav की मंशा क्या थी। हालांकि पांच देशरत्न मार्ग से एक और भी किंवदंती जुड़ी हुई है कि कहा जाता है कि यहाँ पे रहने वाला अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता। तो देखने वाली बात होगी कि बेड, टोटी, बेसिन, सोफा सेट के गायब होने का मसला क्या रंग लाता है। और दूसरी बात यह भी देखने वाली बात होगी कि सम्राट चौधरी क्या सच में इस मिथक को तोड़ पाते हैं कि पांच देशरत्न में रहने वाला व्यक्ति अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता। सहयोगी मृत्युंजय के साथ सर्वेश कुमार सिंह, Bharat 24, Patna.